Covid 19 Corona virus की vaccine जब तक नहीं बन जाती, तब तक हमें Corona virus के साथ पर Corona virus से बच के रहना होगा। ये vaccine का मसला है क्या? ये vaccine कैसे बनती है और इसको बनाने में इतना समय क्यों लग रहा है? आइए इन प्रश्नों के बारे में आज इस एपिसोड में देखते हैं। स्मॉल पॉक्स या चेचक के विरुद्ध सन सत्रह सौ छियानवे में एडवर्ड Jenner ने vaccine की ईजाद की। उसके बाद से कई भयंकर बीमारियों जैसे measles, polio, tetanus, hepatitis B वगैरह की vaccine तैयार की गई। नतीजन आज बहुत ही भयंकर भयंकर बीमारियों से मानव जाति को छुटकारा मिल चुका है क्योंकि उसकी vaccine आ गई है। ये vaccine बनाई कैसे जाती है? virus को यदि नॉर्मल फॉर्म में शरीर में जाता है तो बहुत तेज़ी से ग्रो करता है और हमारी एंटीबॉडीज़ उतनी तेज़ी से नहीं बन पाती हैं। पर अगर virus को कमज़ोर कर दें, उसको इनएक्टिवेट कर दिया जाए, तो वो बहुत धीरे धीरे ही बॉडी में ग्रो करता है या नहीं के मात्र करता है। इस बीच बॉडी एंटीबॉडीज इसकी बना लेती है और इसी को वैक्सीनेशन कहते हैं। तो वैज्ञानिकों ने virus को डिस्ट्रॉय कर, इसको बोलते हैं इनएक्टिवेट कर, या लाइव virus को तोड़कर लाइव एटेन्यूएटेड virus को बॉडी में इंट्रोड्यूस किया और उससे कई तरह की vaccine बनी, यानी स्मॉल पॉक्स, पोलियो वगैरह की vaccine ऐसे ही बनती हैं। इसके बाद नए नए तरीके आ गए। साइंस की ग्रोथ होने के बाद सब यूनिट vaccine बनी। इसमें virus के प्रोटीन या पॉलीसेकेराइड को बॉडी में इंट्रोड्यूस कर देते हैं। इसके हिसाब से हमारी बॉडी उसकी एंटीबॉडीज बना लेती है। अब और भी नए तरीके आ गए हैं, यानी virus का जीनोम का पता करके उसका डीएनए या आरएनए को बॉडी में डाल देते हैं। हमारा इम्यून सिस्टम उसके, उसको रीड करके उसके हिसाब से उसकी एंटीबॉडीज बना लेता है। अब Covid 19 Corona virus की vaccine बनाने के लिए किन तरीकों का इस्तेमाल किया जा रहा है? जो चार पांच तरीके ऊपर हमने डिस्कस किए, इन सभी तरीकों का इस्तेमाल विभिन्न कंपनियां कर रही हैं। वर्तमान में लगभग 100 कैंडिडेट्स vaccine की दौड़ में हैं। अच्छा है, ये दौड़ चल रही है, सभी कंपनियां चाह रही हैं कि हमारी vaccine सबसे जल्दी बन जाए। इस दौड़ में से सात आठ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो बहुत ही प्रॉमिसिंग हैं, यानी कि जिनके सफल होने की बहुत अधिक संभावना है। oxford यूनिवर्सिटी के Jenner इंस्टीट्यूट ने एक vaccine बनाई है जो कॉमन कोल्ड का virus होता है, एडिनो virus, उसके ऊपर Covid 19 के प्रोटीन, स्पाइक प्रोटीन को बिठाकर इसको बॉडी में इंट्रोड्यूस किया गया है। इन्होंने इसके एनिमल ट्रायल किए हैं जो बहुत ही सफल रहे हैं। इसके बाद 1000 वॉलंटियर्स को रिक्रूट किया गया और उसमें से काफ़ी को ये vaccine दे दी गई है। उनकी जांच हर हफ्ते, प्रतिदिन और हर महीने में हो रही है। कंपनी का ये कहना है कि जून माह के मिड तक उन्हें ये पता लग जाएगा कि this vaccine will work और नॉट. इस बीच भारत के सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने इसका प्रोडक्शन भी शुरू कर दिया है, क्योंकि उनका ये मानना है कि अगर सितंबर तक इस vaccine का अप्रूवल हो जाता है तो लार्ज अमाउंट में इसकी डोसेज पहले से तैयार हो। moderna कंपनी की एम आर एन ए बारह सौ तिहत्तर vaccine भी काफ़ी आगे है। सिर्फ यही vaccine को सेकेंड फेज का ट्रायल की परमिशन मिली है। सात मई 2020 को इस कंपनी को सेकेंड फ़ेज़ का ट्रायल करने की अनुमति यूएसए एफडीए ने दे दी है। इसके अलावा नोवावैक्स कंपनी की N V X two three seven three vaccine के एनिमल ट्रायल जो चूहों पर और बैबून पर किए गए हैं और बहुत सक्सेसफुल रहे हैं। इस कंपनी ने भी 130 वॉलंटियर्स को रिक्रूट कर लिया है और वो फ़र्स्ट फ़ेज़ क्लिनिकल ट्रायल शुरू करने वाले हैं। इसके अलावा इस दौड़ में जो मुख्य कंपनियाँ आगे हैं वो सोनाफी फ्रांस की, इसराइल की तेल अवीव यूनिवर्सिटी और जॉनसन जॉनसन, चाइना की कैन साइनोबायोजिक्स, ये कंपनियाँ भी इस दौड़ में काफ़ी आगे हैं। ट्रायल करने के क्रम में तीन फ़ेज़ होते हैं। पहले फ़ेज़ में करीब 30-40 लोगों को जिनको ये बीमारी नहीं हो, उनको ये ट्रायल इंजेक्शन दिया जाता है और ये देखा जाता है कि इसके इफेक्ट्स क्या हो रहे हैं। क्या बहुत कोई भयंकर Effect है तो उसको विड्रॉ कर लिया जाता है, या छोटे मोटे साइड Effect है तो उसको कैसे कंट्रोल किया जाएगा। उसके बाद सेकेंड फ़ेज़ के ट्रायल में 300 से 500 लोगों को ये vaccine की जाती है। इसमें प्लेसिबो टेस्ट भी होता है और तब ये देखा जाता है कि साइड इफेक्ट्स, एफिकेसी, क्या फ़ायदे इसके हो रहे हैं, कितना फ़ायदा कर रहा है। थर्ड फ़ेज़ में इसको एक्सटेंड करते हैं, करीब पाँच हज़ार, दस हज़ार लोगों पे ये ट्रायल किया जाता है। लेकिन इस बीच ये भी डिसाइड करना होता है कि vaccine की डोसेज क्या होगी, 0.5 मिलीग्राम या 5 मिलीग्राम, इसको कितनी बार देना हो, हर हफ़्ते या एक महीने में या छः महीने में रिपीट करना होगा। तो जो ट्रायल में अभी दिए गए हैं उनका टेस्ट एक महीने बाद होगा, फिर तीन महीने बाद होगा, फिर छः महीने बाद होगा। इस सारे प्रोसेस को डिसाइड करने में काफ़ी समय लगता है और इसीलिए vaccine को बनाने में समय लग रहा है। दोस्तों, जब तक vaccine नहीं बन जाती, स्टे स्मार्ट, स्टे सेफ। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और अगर आपके फीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में मिलेंगे तो मुझे आगे और अच्छे वीडियो बनाने में मदद मिलेगी।